दोस्तों भारत में होने वाले वर्लकप 2023 का आगाश 5 अक्तूबर से होने जा रहा है और इस मेगा इवन्ट की टॉप 4 टीमों को लेकर किर्कट दिगजों ने भविस्वारी की है दोस्तों सभी ने इंडिया और आस्ट्रेलिया को टॉप 4 में रखा है दोस्तों क्या है पूरी ख़वर आपको आगे वीडियो में बताएंगे लेकिन उससे पहले अगर आप भी भारतिय टीम के फाइन है तो वीडियो को दिल से लाइक और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें दोस्तों वल्लकप के आगाज से पहले दुनिया भर के किर्केट दिगजों ने टूनामेंट की टॉप 4 टीमों को लेकर अपनी अपनी राय रखी है इसमें हर किसी के टॉप 4 में इंडिया और आस्ट्रेलिया का नाम कॉमन रहा है और वहीं तीसरी फेवरेट टीम इंगलेंड रही है और वहीं चोथी टीम के लिए पाकिस्तान साउथ अफरीका और नुजियलेंड के बीच जंग रही है और वहीं 14 अक्तूबर को उनका सामना पाकिस्तान से होगा दोस्तों वहीं गुरूप स्टेज में भारत का आखरी मैच 12 नॉबर को नीदरलेंड से है और इसी मैच से गुरूप स्टेज का अंत भी है दोस्तों आपको बता दे वर्ल्ड कप 2013 के ब्रॉड कास्टर इस्टाइर स्पोर्ट ने अपने सोसल मीडिया पर एक वीडियो पोस्ट किया है जिसमें उनके एक्सपर्ट सुनिल गावासकर, गौतम गंभीर, जैक कैलिस समय दस दिगजों ने वर्ल्ड कप के लिए अपनी टॉप 4 टीमों चुनी है दोस्तों इस वीडियो में हम आपको कुछ दिगजों के टॉप 4 टीमों के बारे में बताने वाले हैं आईए दोस्तों जानते हैं इंड के बारे में दोस्तों जैक कैलिस ने अपने वर्ल्ड कप 2020 के लिए टॉप 4 टीमों में इंडिया, इंगलेंड, साउथ अफरीका और आस्ट्रेलिया को चुना है और वहीं एरान फिंच ने इंडिया, इंगलेंड, आस्ट्रेलिया और पाकिस्तान को अपनी टॉप 4 टीमों में सामिल किया है और क्रिस गेल की टॉप 4 टीमों में भी इंडिया, पाकिस्तान, इंगलेंड और आस्ट्रेलिया सामिल है दोस्तों वही कौतम गंभीर ने अपनी टॉप 4 में इंगलेंड, आस्टेलिया, इंडिया और नीजिलेंड को चुना है और वही पूर्ब दिगज सुनिल गवासकर ने अपनी टॉप 4 में इंगलेंड, आस्टेलिया, इंडिया और साथ अफरीका को रखा है और दोस्तों इरिफान पठान की टॉप 4 टीम में इंडिया, साउथ अफरीका, इंगलेंड और आस्ट्रेलिया टीम सामिल है दोस्तों आपको इन दिगजों में से किस दिगज की टॉप 4 टीम में ज्यादा खतरनाक लगी कमेंट में बताएं और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, धन्यवाद